गुड मॉर्निंग बच्चों, आज इस वीडियो के माध्यम से हम व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत को समझेंगे। व्हीटस्टोन सेतु एक विद्युत परिपथ है जिसका निर्माण सर्वप्रथम इंग्लैंड के वैज्ञानिक व्हीटस्टोन ने किया था। इस परिपथ में चार प्रतिरोध, एक बैटरी व एक धारामापी को एक विशेष आकृति में जोड़ एक परिपथ का निर्माण किया गया है, जिसकी सहायता से हम किसी अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं। ये जो आपके सामने जो परिपथ दिख रहा है, इसमें देखिए पी क्यू आर एस ये चार प्रतिरोध हैं। ये धारामापी है गैल्वेनोमीटर जी तथा यह एक बैटरी है ई। तो इसको एक विशेष प्रकार से संयोजित किया गया है और इस परिपथ को ही हम व्हीटस्टोन सेतु कहते हैं। बच्चों, व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत यह है कि यदि P अपॉन क्यू का मान आर अपॉन एस के बराबर है, अर्थात इस प्रतिरोध और इस प्रतिरोध का अनुपात आर अपॉन एस इन दोनों प्रतिरोधों के अनुपात के बराबर है, तो आई जी बराबर जीरो, अर्थात ये जो मिडिल ब्रांच आपको दिख रही है जिसमें हमने गैल्वेनोमीटर जोड़ा हुआ है, इसमें बहने वाली जो धारा है आई जी वह शून्य होगी, अर्थात गैल्वेनोमीटर में कोई विक्षेप नहीं आएगा। या कन्वर्सली आप ये बोल सकते हैं कि यदि आई जी बराबर जीरो, कि आपके पास एक ऐसा सेटअप है प्रतिरोधों का और इसमें बहने वाली धारा यदि जीरो हो जाए तो निश्चिततः डेफिनेटली पी अपॉन क्यू का मान आर अपॉन एस के बराबर होना चाहिए। तो यह जो सिद्धांत है यह Wheatstone bridge का सिद्धांत कहलाता है और इसकी सहायता से हम किसी अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं। तो बच्चे देखो, व्हीटस्टोन सेतु के सिद्धांत को समझने के लिए हम किरचॉफ के नियमों का पालन करेंगे और उसी से हम इसकी व्युत्पत्ति करेंगे। तो देखिए हमने क्या किया है, यह ई सेल है, इससे आई धारा आई है। इस वाले जंक्शन ए पर यदि आप देखेंगे, संधि ए पर, तो आई वन धारा पी प्रतिरोध को गई है, आई धारा आई आई वन पी से चले गई, तो बची कितनी, आई माइनस आई वन, ये आर प्रतिरोध को आ गई। ये आई वन धारा बी संधि पर पहुँची, फिर से संधि नियम, नीचे को आई जी धारा आ गई है गैल्वेनोमीटर को, तो बची कितनी, I one minus I G, ये इधर को आ गई। संधि डी पे देखिए, ये आई जी धारा आई, ये आई माइनस आई वन आई, आने वाली धारा और जाने वाली धारा बराबर होनी चाहिए, तो ये आने वाली धारा और ये जाने वाली धारा, तो I minus I one plus I G. संधि सी पे देखिए, इधर से I one minus I G धारा आई और इधर से I minus I one plus I G धारा आई। इन दोनों धाराओं के यदि आप जोड़ेंगे, आने वाली धारा और जाने वाली धारा बराबर होनी चाहिए। देखिए minus I one plus I one कटे, plus I G minus I G कटे, तो बची कितनी आई, तो आई धारा इधर को आ गई। तो हमने इस प्रकार किरचॉफ का जो पहला नियम है, जिसको आप किरचॉफ का संधि का नियम कहते हैं, उससे हमने धारा का विभाजन किया है।
अब हम किरचॉफ के द्वितीय नियम से इस कंडीशन को लेके आएँगे, जो विभवांतर का नियम है। देखिए, उसको फॉलो करने के लिए मैंने ये लूप वन लिया है, दिख रहा है आपको? लूप वन, लूप वन विभवांतर का नियम आपको पता है कि हम लूप पे लगाते हैं। यदि मैं लूप एक देखूँ तो मुझे क्या मिलेगा बताइए? लूप एक कहाँ से कहाँ गए? ए से बी, बी से डी और डी से A, A B D A, loop one. नियम क्या बताइए? सिग्मा ई बराबर सिग्मा I R. Kirchhoff के विभवांतर को नियम को हमने इसी रूप में पढ़ा था, इसी रूप में समझा था। तो सिग्मा ई, देखिए जब हम इस पूरे लूप में चलते हैं तो हमें कोई विद्युत वाहक बल का स्रोत नहीं मिला, तो जीरो बराबर, देखिए कोई विद्युत वाहक बल का स्रोत नहीं है। सिग्मा I R को हल कर रहे हैं, ए से बी की ओर को गए, पहला प्रतिरोध धारा I one, I one P धनात्मक क्यों? हम जिस दिशा में जा रहे हैं धारा भी उसी दिशा में चल रही है। बी से नीचे को आए, यदि इस गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध जी है तो आप लिख सकते हैं plus I G into G. D पर पहुँचे, फिर डी से ए को जा रहे हैं, धारा नीचे को आ रही है, तो minus I minus I one into R. तो देखिए हमारा ये लूप नियम से हमें यह एक समीकरण मिला। इसमें हम यह कंडीशन रख रहे हैं कि यदि आई जी बराबर जीरो, जो व्हीटस्टोन सेतु की संतुलित अवस्था की कंडीशन है, संतुलन अवस्था की, तो यदि हमने आई जी को जीरो रख दिया तो क्या मिला हमें? जीरो बराबर I one P, देखिए यहाँ पे जीरो रखा, minus I minus I one into R, I G को जीरो रखा तो ये वाला पद जी शून्य हो जाएगा। इसको यदि हम थोड़ा शफल करके लिखें तो I one P बराबर I minus I one into R, ये हमारा समीकरण एक बन गया कि I one P का मान I minus I one into R के बराबर है। अब बच्चों देखो लूप टू पर हम फिर से किरचॉफ के विभवांतर के नियम को लगाते हैं। लूप टू देखिए, लूप टू कहाँ से कहाँ को है? Loop two B C D B, देखिए B C D B loop two हम ऐसे चल रहे हैं। बी नियम ये सिग्मा ई बराबर सिग्मा I R. देखिए इस लूप में भी कोई विद्युत वाहक बल का स्रोत नहीं है तो जीरो बराबर I R. देखिए बी से सी को जाइए तो क्या मिला? I one minus I G into Q. जिस दिशा में हम जा रहे हैं धारा भी उसी दिशा में जा रही है। सी से डी को जाएँगे अब देखिए बी सी डी, तो minus I minus I one plus I G into S, ठीक है। देखिए फिर डी से बी की ओर को तो माइनस आई जी इंटू जी।
अब पुनः व्हीटस्टोन सेतु की जो संतुलन अवस्था की कंडीशन है, उसके लिए क्या होना चाहिए बताइए? आई जी बराबर ज़ीरो है यदि, तो आई जी यदि हमने ज़ीरो रखा तो ये समीकरण क्या बना? ज़ीरो बराबर I one into Q. देखिए इसमें हमने आई जी को ज़ीरो रख दिया, minus I minus I one into S, और ये पद शून्य, ये ये आई जी को ज़ीरो रख दिया। इसको पुनः हम व्यवस्थित करके लिखते हैं तो समीकरण बना I one Q बराबर I minus I one into S, ये समीकरण दो हो गया। तो देखिए समीकरण एक समीकरण दो, हमें दो समीकरण मिले हैं। यदि हम इन दोनों समीकरणों को भाग करें, डिवाइड करें, तो हमें क्या मिलेगा? देखिए डिवाइड करते हैं, समीकरण एक डिवाइडेड बाय समीकरण दो, इन दोनों को डिवाइड करेंगे देखिए तो I one P upon I one Q बराबर I minus I one upon into R upon I minus I one into S. तो देखिए I one I one कटा, तो बचे क्या देखिए, पी अपॉन क्यू बराबर आर अपॉन एस, जो हमारे व्हीटस्टोन सेतु के संतुलन अवस्था की शर्त है। देखिए आई जी बराबर ज़ीरो तो पी अपॉन क्यू का मान आर अपॉन एस के बराबर होना चाहिए। तो यही जो कंडीशन है यह व्हीटस्टोन सेतु की कंडीशन कहलाती है। जब पी अपॉन क्यू बराबर आर अपॉन एस के बराबर होगा तब इस वाली बीच वाली ब्रांच जो है इससे कोई धारा प्रवाहित नहीं होगी और आप बोलेंगे कि यह जो ब्रिज है यह संतुलन अवस्था में या संतुलित अवस्था में है। संतुलित अवस्था में आई जी शून्य इसलिए होती है क्योंकि बिंदु बी और बिंदु डी, ये जो आपको दो पॉइंट दिख रहे हैं, ये दो के दो एक ही विभव पर होते हैं। यदि बी और डी का विभव अगर बराबर है तो इन दोनों के बीच में कोई विभवांतर नहीं होगा और कोई विभवांतर नहीं होगा तो धारा शून्य होगी, इसमें बहने वाली धारा शून्य होगी। तो यह जो यह जो सिद्धांत है यह व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत कहलाता है।